हेलो अब्यूमन हम यहां देखेंगे कि कोई अगर यूजर इंपुट दे रहा है उसके अकॉर्डिंग जो नंबर प्रेंट होते हैं वो कैसे होते हैं तो सबसे पहले तो हम देखेंगे जो बेसिक सी चीज़ा है जो हम लाइजिज और कोडिनोट करते हैं पर यूजिंग नेम यह आप रेडियुक्त लिख सकते हो आप थेक है तो सबसे पहले हम एक प्रिंट फर्वाइंगे शी आउट करके ढूंस ओ फरके एंटान इसर जो कि स्क्रीं पर डिस्पेंब्र होगा फिर scene से क्या होता है यह scene जो है console input इससे हम scene में हम input लिखते हैं ठीक है और cout काम सिर्फ display करता है जहां पर हम लिखे रहता है कि जो यह statement है ना इस स्टेट्मेंट से out में लिखा जाता है और आपके screen पर display हो जाएगा उसके according इस console output के according जो उसके बाद प्रोसेस होती है scene इसमें हमें input देना होता है ठीक है तो हम जो number है ठीक है कुछ भी number होगा वह हम डाल लेंगे ठीक है तो फिर उसके बाद फिर एक console output करके हम उस जो variable है जो number है जहां आपके हम store करवाएंगे मान के से लिए हम पचपन डाल चुके है ठीक है तो console output में आमें पचपन देखने को मिलेगा क्या क्या है हमें कोई भी जो inputted value हुआ है वो अगर हम input करते हैं या फिर कोई process होती है तो output में हमें दिखाई देता है तो जो कि see out के मदद से हम लोग को देखने में को मिलती है ठीक है तो अब फिलाल तो इतने ही आगे हम बहुत कुछ देखेंगा ठीक है थैंक्यू सो मच